हेलो दोस्तों, आज हम दोस्तों हमारी इस ट्रिप का पहला पर्वत चढ़ने वाले, जिसको पावागढ़ भी कह सकते हैं, और यहाँ पर महाकाली माता का मंदिर भी है। तो हमें माची डेस्टिनेशन तक जाना होगा और वहाँ से हमें उड़न खटोला मिलेगा। तो मैंने आप लोगों से पिछले एपिसोड में बताया था, इसी रास्ते पर आपको छोड़ा था कि हमने चांपानेर घूमा, चांपानेर वर्ल्ड हेरिटेज साइट की तीन से चार लोकेशंस हमने देखे, चार लोकेशन देखे। और भी यहाँ पर छः से सात लोकेशन है, जैसे कि सात कमान जो इसी माची की तरफ जाने की तरफ है, लेकिन हमें सबसे पहले पावागढ़ का रोपवे एक्सप्लोर करना है, तो हम वहाँ पर शायद जा पाएँ तो ट्राई करेंगे, वरना आप लोग यहाँ पर आए तो जा सकते हैं। और दोस्तों एक केवड़ा मस्जिद भी है जो थोड़ा सा आपको ऑफ रोड जाके करना है, तो हमने सब कुछ कवर करने की ट्राई नहीं की, इंस्टेड ऑफ के कुछ मेन मेन प्लेसेस देख लिए जाए जो जल्दी से एक्सप्लोर किए जा सकते हैं। तो अब ऊपर आ गए, इस तरीके से गाड़ियों को पार्किंग किया जाता है। आप टू व्हीलर से भी ऊपर आ सकते हैं और गवर्नमेंट की बसेस भी आपको ऊपर छोड़ती है। रास्ते में कई पॉइंट्स इतने अच्छे अच्छे मिलेंगे जहां पर आप रुक कर कुदरत के नज़ारे एंजॉय कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम उड़न खटोला के एंट्री पॉइंट पे आ चुके हैं। यहाँ से थोड़ी सी सीढ़ियाँ चढ़नी है, फिर हमें टिकट मिलेगी। इसकी ऑनलाइन टिकट भी बुकिंग करवा सकते हैं अगर पहले से करवानी है तो। तो दोस्तों जैसे आप चढ़ेंगे यहाँ पर छोटे मंदिर आएंगे, एक तरफ तालाब भी देखने को छोटा सा मिला और बहुत ही खूबसूरत नज़ारा। यहाँ से ही रोपवे देखने को नज़र आ रहा है कि रोपवे की तरफ हम बढ़ेंगे। दोस्तों तकरीबन इस जर्नी में हमें दो घंटे जैसा लगेगा। देखिए सुबह छः से पौने सात बजे तक शाम तक स्टार्ट रहता है, तो आप छः से साढ़े छः बजे से पहले आ जाइए ताकि आपको एंट्री मिल सके। और इस तरीके से आपको कुछ बैरिकेटिंग से क्रॉस होकर, सिक्योरिटी चेकिंग से क्रॉस होकर आगे बढ़ना है और भीड़ होगी, भीड़ में आपको लाइन में खड़ा रह जाना है। किस तरीके से दोस्तों है आ, कि आपको भीड़ रहेगी वो डिपेंड करता है कि आप कौन से समय पे आते हैं। अगर आप शरद पूनम है या किसी उत्सव में आते हैं तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर भीड़ ज़्यादा मिलेगी। अभी रोपवे ऊपर जा रहे हैं, आ रहे हैं, और ये रोपवे हमें लगभग पाँच से छः मिनट में ऊपर छोड़ देगा और वापस हम वहाँ से आएंगे। टिकट हमने पे की एक सौ पचास रुपये। एक सौ पचास रुपये में आपका जाना आना दोनों हो जाएगा। और आप सोचते हैं कि जंगलों से होते हुए आप जाएं या सिर्फ रिटर्न आएं, तो वन वे टिकट भी लेकर उड़न खटोले का भी मज़ा ले सकते हो, जंगल का भी मज़ा ले सकते हो। वन वे टिकट जो है एक सौ बीस रुपये है, बट मेरे हिसाब से वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ में बहुत अच्छा है। और इसके बाद दोस्तों सिर्फ इतना नहीं, उड़न खटोले में बैठने के बाद हमें ऊपर भी कुछ और स्टेप्स चढ़ने हैं, लगभग थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी स्टेप्स चढ़ने हैं, जिसको अगर हम कैलकुलेट करें तो पंद्रह फ्लोर की बिल्डिंग जितना चढ़ना हुआ है, जो इतना ज़्यादा नहीं माना जाएगा। बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है दोस्तों। अगर आप जो है यहाँ पर monsoon में आएंगे तो आपको दिल बाग बाग हो जाएगा और ऐसा लगेगा कि जो ट्रॉली निकल कर सामने आ रही है वो आ रही है बिल्कुल स्वर्ग से, ऐसा आपको प्रतीत होगा। तो दोस्तों चलिए हम उड़न खटोले में बैठ चुके हैं, आप उड़न खटोले के नज़ारे ले रहे हैं और जैसे ही जैसे ऊपर जा रहे हैं यहाँ पर बादलों के बे इंतहा खूबसूरत नज़ारे देखने को मिल रहे हैं। और अब बस पाँच ही मिनट तो बीतने में कोई समय नहीं लगता और लगता है बस हम उड़न खटोले में बैठे रहें और यहाँ के नज़ारे देखें। रास्ते में आपको जगह जगह पर दोस्तों खाने के लिए मिलेगा, जैसे हमने माची पे पहुँचे वहाँ भी खाने का है, माची के रास्ते में रेस्ट रूम और वहाँ पे भी खाने का है, क्योंकि कुछ लोग यहाँ पर पद यात्रा करके भी गुजरात के अलग अलग हिस्सों से आते हैं। तो महाकाली माता का मंदिर मैंने आपको ऊपर पर्वत पे बिल्कुल दिखाया, यहाँ पर कुछ और भी मंदिर हैं और यहाँ से कुछ नज़ारे आप देखे जाएंगे कि किस तरीके से। यहाँ पर एक तालाब भी है, तो यहाँ पर देखिए आप मंदिर देख रहे हैं और मंदिर के ऊपर पताका भी बिल्कुल से फहरा रही है। ये देखिए नज़ारे, हम बिल्कुल नीचे थे, जहाँ हम नीचे थे वहाँ तो अभी बादल हैं तो आपको कुछ दिखेगा नहीं, लेकिन ये बादल है, फोग नहीं है। तो एक अद्भुत मज़ा है। ये हमारा पहला हिल स्टेशन मैं कह सकता हूँ इस जर्नी का। इसके बाद तीन और हिल स्टेशन पे हम जाने वाले हैं। अभी दोस्तों समय हो रहा है शाम के छः बज रहे हैं। इसके बाद हम यहाँ से नीचे जाने के लिए ट्राई करेंगे, ठीक है। क्यू बहुत जाने में लंबी थी तो हमें एंट्री करने में लगभग एक घंटे जैसा समय लगा। एक घंटे के बाद हमारा नंबर आया और अब हम आधा पौना घंटा यहाँ रुकने के बाद रिटर्न की तरफ बढ़ रहे हैं वापस।
फिर से चेकिंग यहाँ की जाएगी आपकी।
और रिटर्न नीचे जल्दी करना है because मेरे बच्चे और वाइफ ने साथ में नहीं आए हैं। मैं साले साहब के साथ ही ऊपर आया, उनको दिखाया गया हमारा गुजरात कितना खूबसूरत है और उनको भी बहुत ही मज़ा आ गया, मेरे साथ ही अभी वो हैं, ठीक है। तो अब हम रोपवे से नीचे की तरफ जा रहे हैं। अब दोस्तों ये रोपवे भारत में लगभग छः जगहों पर है, जैसे गिरनार में है, जो जूनागढ़ में आया हुआ है, उड़ीसा में भी है, ऋषिकेश में भी है। तो हर जगह पर ये रोपवे अब देखने को मिलता है उड़न खटोला की द्वारा। और कॉम्बो लेना चाहते हैं सभी छः जगह का तो एक साथ भी ले सकते हैं, उसमें आपके थोड़ा सा फ़ायदा होगा, डेढ़ सौ दो सौ रुपये आपके पर पर्सन बचेगा। बस दोस्तों उड़न खटोले से अब फिर से हम वापस नीचे की तरफ आने वाले हैं। और नीचे बता दूं दोस्तों, नीचे बच्चों के लिए बहुत सारा खेलने के लिए भी रखा हुआ है। मतलब आपको अगर कुछ बच्चों को एंजॉय करवाना है और आपको ऊपर नहीं जाना है तो भी यहाँ समय व्यतीत कर सकते हैं, या आप वेटिंग कर रहे हैं और बच्चे खेल रहे हैं तो भी आप जो है बच्चों को वहाँ छोड़ सकते हैं, ठीक है। तो बहुत ही अद्भुत एक्सपीरियंस रहा, मैं आपको डेफिनेटली कहूँगा कहीं भी एक बार ज़रूर रोपवे का एक्सपीरियंस लीजिएगा।
तो आ गए हम फाइनली बाहर बहुत ही मज़ा आया है, तो आप लोगों को डेफिनेटली यहाँ पर आना है और आपका वन डे पिकनिक ज़रूर होने वाला है। यहाँ से दोस्तों वाटरफॉल जाने का प्लानिंग किया था, लेकिन वाटरफॉल नहीं जा पाएंगे बिकॉज शाम के साढ़े पाँच बज रहे हैं। और पूरा रोपवे का मैं आनंद कहूँ आपको तो लगभग मुझे लगे दो घंटे के आसपास, जहाँ से रोपवे हमने बैठे और ले वापस यहाँ पर आने में तो दो घंटे का पूरा समय होने वाला है। चलिए कुछ और है एपिसोड में तो वो बताता हूँ, वरना फिर हम एपिसोड को यहीं पर कंप्लीट करेंगे।
दोस्तों जैसे एंटर करते समय मैंने आपको टिकट का समय बताया था कि पौने सात बजे एंट्री क्लोज हो जाएगी, तो अभी तो साढ़े छः हुए हैं और एंट्री क्लोज हो चुकी है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ छः बजे तक आप लेट में लेट आ जाइए ताकि आपकी एंट्री हो जाए और आप उड़न खटोला ले सके। आखिरी उड़न खटोला आठ बजे बंद हो जाएगा, मतलब आपके पास टिकट होगी और तो भी आप अगर लेट आएंगे तो आठ बजे के बाद आपको सीढ़ियों से ही जंगल से होते हुए अंधेरे में ही नीचे जाना होगा, तो इस बात का भी खास ख्याल रखें। अब खूबसूरत नज़ारे रास्ते के एंजॉय किए और अब हमें यहाँ से जाना है साउथ गुजरात, ठीक है। तो यहाँ से हम जाम्बूगोड़ा होते हुए साउथ गुजरात जाएंगे। जाम्बूगोड़ा वैसे दोस्तों आप घूमने के लिए जा सकते हैं, पर हम जाम्बूगोड़ा वाले जो जंगल हैं उसमें से निकलेंगे, लेकिन जाम्बूगोड़ा हमारा जाने का कोई भी प्लान नहीं है बिकॉज जाम्बूगोड़ा में थोड़ा ट्रैकिंग टाइप है और साथ में फैमिली है हमारे साथ, तो थोड़ा सा मुश्किल होगा। ये देखिए किस तरीके से ऐसे ही जंगल वाले रास्तों से पूरी हमारी ट्रिप अब होकर गुजरने वाली है। अब हम जाम्बूगोड़ा की तरफ बढ़ रहे हैं और जाम्बूगोड़ा दोस्तों आने वाला है। तो आज के एपिसोड में मैं आपसे यहीं पर अलविदा लेना चाहूँगा। आगे का अपडेट हमारा क्या है वो मैं बताता हूँ, कौन से होटल में हम रात को रुकते हैं वो मैं आपको नेक्स्ट एपिसोड में अपडेट देने वाला हूं। तो डे वन में हमारी विजिट अहमदाबाद से शुरू हुई, चांपानेर की वर्ल्ड हेरिटेज साइट हमने दिन में घूमी, दोपहर के बाद हमने महाकाली माता के मंदिर के उड़न खटोले के मजे लिए और अब हम आगे बढ़ रहे हैं।